एक फिल्म की हीरोइन कैसी होती है? ऐसी तो बिल्कुल भी नहीं जिसे देखकर लोग ये पूछे कि ये फिल्म की हीरोइन है, बॉलीवुड फिल्मों की हीरोइन। सांवली और बिल्कुल आम लड़कियों से दिखने वाली स्मिता पाटिल के साथ अक्सर ऐसा होता। भारतीय फिल्म इंडस्ट्री ने अभिनेत्रियों के लिए जो परिभाषा गढ़ी उसमें वो बिल्कुल फिट नहीं बैठती। लेकिन एक्टर्स और एक्टिंग की डेफिनेशन क्या होती है, इसका जिक्र जब भी आता है, मात्र इकतीस साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह देने वाली इस अदाकारा का नाम ज़रूर आता है, इनकी चर्चा ज़रूर होती है। छोटी उम्र बड़ी ज़िंदगी के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं इंडिया की most graceful actor Smita Patil.
Smita Patil बहुत महत्वाकांक्षी नहीं थी। एक बार उनकी नजदीकी दोस्त सई परांजपे ने उनके पास स्पर्श फिल्म की स्क्रिप्ट पढ़ने के लिए भेजी। स्मिता पाटिल ने ये सोचकर स्क्रिप्ट पढ़ी कि उनको ही मुख्य रोल करने के लिए दिया जाएगा, लेकिन अचानक उन्होंने अखबारों में पढ़ा कि स्पर्श की मुख्य भूमिका शबाना आजमी को दे दी गई है। स्मिता को ये बात इतनी बुरी लगी कि उनके सिर में माइग्रेन का दर्द शुरू हो गया। उन्हें इस बात का दुख था कि उनकी दोस्त सई ने वो रोल शबाना को इसलिए दे दिया था क्योंकि कॉमर्शियल सिनेमा में शबाना की मांग स्मिता से अधिक थी। उसी क्षण स्मिता ने तय किया कि वो भी कॉमर्शियल फिल्में करेंगी। उन्होंने उसी दिन दो फॉर्मूला फिल्में साइन की। इसकी वजह थी कि कॉमर्शियल फिल्मों में उनकी साख ऊंची हो और वो जो फिल्में चाहें उन्हें मिल सके।
रेहान जी, हमने इस एपिसोड की शुरुआत तो कर दी है, लेकिन अभी जो भी लोग हमें देख रहे होंगे उनके जहन में ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि हमने विवेकानंद की बात की, भगत सिंह की बात की, बिरसा मुंडा की बात की, लेकिन अब इस सूची में स्मिता पाटिल कहाँ से आ गई? आखिर हम क्यों चर्चा कर रहे हैं?
देखिए, स्मिता पाटिल, इसमें कोई शक नहीं कि one of the most talented actress of our time, बल्कि मैं कहूँगा our time भी नहीं, ऑफ ऑल टाइम।
जी।
और जैसा कि आपने भी कहा कि एक गर्ल नेक्स्ट डोर, बिल्कुल आप पहचान नहीं सकते कि बिल्कुल लगता है कि आपके घर के बगल में रहती हैं, सांवला रंग, और उस जगह जहां सफ़ेद या गोरे रंग की पूजा होती है उस इंडस्ट्री में सांवला रंग, और तुर्रा ये कि पसंद किया जा रहा है उसको।
हम्म। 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 जी।
और जब मैग्नेटिक प्रेजेंस उनकी होती थी, हर कोई एस्पायर करता है कि उस तरह की प्रेजेंस हो कैमरे के सामने आने पे, लेकिन एस्पायर ही करता रह जाता है, बहुत कम लोगों की ऐसी प्रेजेंस होती है। बारह साल का उनका करियर, और बहुत छोटा करियर, बारह साल कुछ नहीं होते, लोग चार पांच दशक काम करते हैं, उसमें सत्तर फिल्में उन्होंने की। और पैरेलल जो समानांतर सिनेमा है उसकी तो वो खैर नायिका थी ही, लेकिन जो मेन स्ट्रीम सिनेमा है उसमें भी उन्होंने बहुत नाम कमाया है। बिल्कुल आउट ऑफ प्लेस कहीं भी नहीं लगी। जैसे बहुत से लोग पैरेलल सिनेमा में अच्छा करते हैं लेकिन मेन स्ट्रीम सिनेमा में फीके पड़ जाते हैं, उनके साथ ऐसा नहीं था। Raj Babbar से उन्होंने शादी की जो कि पहले से शादीशुदा थे। पद्मश्री उन्हें मिला 1986 में अपने अभिनय के लिए और दो राष्ट्रीय पुरस्कार मिले। भूमिका फिल्म आई थी 1977 में, हंसा वाडकर के ऊपर उनकी आत्मकथा पे यह फिल्म बनाई गई थी और इसके बाद चक्र, इसके लिए उन्हें पुरस्कार मिला। और उनके नाम के पीछे कहानी ये है कि जब वो पैदा हुई थी तो मुस्कुराती हुई पैदा हुई थी।
हंसमुख थी।
<laughs> तो मतलब जो पहला जो एक्सप्रेशन था वो मुस्कुराहट का था, तो उनकी माँ ने उनका नाम स्मिता रखा उसके ऊपर।
जी।
तो काफ़ी कलरफुल कैरेक्टर सिनेमा में है तो क्या है, लेकिन चोटी पर थी।
जी, अब उनके जन्म के बारे में आपने बताया और वहीं से मैं शुरुआत भी करूंगी इस कहानी की। किस परिवार में जन्मे, क्योंकि फादर उनके पॉलिटिशियन थे, और बचपन कैसा रहा, कैसी शुरुआत हुई उनके पूरे?
देखिए, शिवाजी राव पाटिल उनके पिता का नाम था और विद्या उनकी माता का नाम था। दो बहनें थीं उनकी और अनीता और मान्या
बहनें थीं,
बहनें थीं इनकी। और इनके पिता मंत्री थे, महाराष्ट्र की सरकार में इरिगेशन मिनिस्टर हुआ करते थे और बल्कि ये कहें कि स्वतंत्रता सेनानी थे। पंद्रह साल की उम्र में जेल चले गए थे और पहले प्रजा सोशलिस्ट पार्टी के सदस्य हुआ करते थे।
जेल गए,
उन्नीस सौ चौंसठ में उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन किया और इनका जन्म हुआ था 17 अक्टूबर 1955 को स्मिता पाटिल का। और इनके शुरुआती जीवन के कुत्तों से बहुत प्यार था उनको। ये चाय में बिस्किट डिप करके कुत्तों को खिलाया करती थी।
खाने की आदत थी। <laughs> जी, खिलाने की आदत।
बहुत कम उम्र में इन्होंने ड्राइविंग सीख ली थी। तब ड्राइविंग लाइसेंस की उम्र से भी कम उम्र में, चौदह या पंद्रह साल की उम्र में ये कार चलाने लगी थी। स्कूटर चलाने की बहुत शौकीन थी। जगह जगह उस ज़माने में पुणे में स्कूटर लेके निकलना बड़ी बात हुआ करती थी, ये उसमें माहिर थी। बहुत आउटगोइंग थी। एथलेटिक्स में उनको बहुत प्यार था, हर तरह की दौड़ में हिस्सा लेती थी और बहुत कॉम्पिटिटिव थी, मतलब बहुत सीरियसली लिया करती थी। पढ़ने की बहुत शौकीन थी और बचपन से ही। और मराठी एक नॉवल थी मृत्युंजय, ये उनकी प्रिय फेवरेट नॉवल हुआ करती थी और जब भी शूटिंग में इन्हें अतिरिक्त समय मिलता था तो इनको हमेशा एक किताब लेते हुए देखा जाता था।
फेवरेट
इनका एक और शौक था उपहार देने का, लोगों को तोहफे देने का, और तोहफे वे ऐसे नहीं देती थी, तोहफे देते वक्त वो कुछ ना कुछ लिखती थी जो हमेशा याद रह जाता था कि भाई ये उस मोमेंट को चेरिश करता था।
लिखती थी, लेटर्स लिखने का शौक,
और लेकिन गुस्सवर थी, गुस्सा बहुत जल्दी आता था लेकिन उतनी ही जल्दी ख़त्म हो जाता था। और मराठी मीडियम में इन्होंने पढ़ाई की थी।
पढ़ाई की उन्होंने। अंग्रेज़ी को लेकर थोड़ा कॉन्शियस रहती थी शुरुआत में।
जी जी, लेकिन अंग्रेज़ी अच्छी बोलती थी, लेकिन उनको लगता था कि वो शायद उतनी अच्छी अंग्रेज़ी बोलती नहीं है, लेकिन अच्छी खासी उनकी अंग्रेज़ी थी।
सांवले रंग का थोड़ा जिक्र करूंगी। बचपन में उनको काली काली करके उनके परिवार के लोग संबोधित करते थे।
हाँ, तो ये तो लेकिन बहुत से लोगों को पता नहीं और बहुत से लोग शायद इससे सहमत ना हों। ब्लैक इज़ ब्यूटीफुल, बिल्कुल, और सांवला रंग और उस पर एक चमक, खास किस्म की चमक जो लोगों को अट्रैक्ट करती थी।
यस
अब उन्हीं की श्रेणी में देखा जाए तो नंदिता दास को देखिए, वो भी उसी बिल्कुल काला रंग, चमकता हुआ दमकता हुआ काला रंग, और आपकी नज़र नहीं हट सकती उनके चेहरे से।
जी, उसी श्रेणी की हैं। बिल्कुल। और अब उनके करियर, फिल्मी करियर की तरफ बढ़ें, इससे पहले मैं दूरदर्शन के उनके उस जर्नी के बारे में आपसे जानना चाहूँगी, जब एज ए न्यूज़ प्रेजेंटर वो मराठी चैनल में काम कर रही थी दूरदर्शन के।
दूरदर्शन में मराठी न्यूज़ रीडर हुआ करती थी और उसके पीछे भी एक कहानी है कि किस तरह ये न्यूज़ रीडर बनी।
हम्म।
दूरदर्शन में ज्योत्सना किरपेकर काम करती थी, वो न्यूज़ रीडर थी, और उनके जो पति थे दीपक किरपेकर, वो एक बहुत अच्छे फोटोग्राफर थे। तो ये उनका शौक था स्मिता पाटिल की तस्वीरें लेना और वो तस्वीरें खिंचवाया करते थे। तो एक बार जब बहुत सारी तस्वीरें हो गई तो ये दिखाने जा रहे थे अपनी पत्नी को जो कि दूरदर्शन में थी, और दूरदर्शन के गेट से पहले एक सपाट जगह मिली तो उन्होंने कहा तस्वीरों को अरेंज कर दिया जाए दिखाने से पहले। तो वो ज़मीन पर तस्वीरें लगा के देख रहे थे कि तभी वहाँ दूरदर्शन के डायरेक्टर थे पीवी कृष्णमूर्ति, वो वहाँ से गुजरे। तो उन्होंने कहा ये किसकी तस्वीर है? तो उन्होंने बताया उनकी, तो बोले मैं इनसे मिलना चाहूँगा। तो जान ना पहचान ने उन्होंने कहा कि भाई डायरेक्टर साहब ने बुलाया, वो तैयार ना हो जाने के लिए स्मिता पाटिल मैं क्यों जाऊं, डायरेक्ट उनको मैं जानती नहीं। बहरहाल उन्होंने उनको तैयार किया, स्कूटर पे बैठाया और लेके गए। वहाँ उनका ऑडिशन किया गया और ऑडिशन में जैसा है कि सवाल होता है कि भाई आप क्या सुनाना चाहेंगी, तो आप सुनिए, आपको जान के बड़ी दिलचस्पी, मज़ा आएगा कि उन्होंने बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत आमार सोनार बांग्ला गाकर सुनाया और चुन ली गई।
राष्ट्रीय वो सुनाया जी।
और फिर था वो सेंसेशन, एक तो ये कि उनकी जो गोल बड़ी बिंदी एक सिग्नेचर स्टेटमेंट हो गई, और उनकी साड़ियों का क्या कलेक्शन था, हैंडलूम की साड़ियाँ पहनती थीं। और मज़े की बात ये कि एयर पर जाने से पाँच मिनट पहले वो जीन्स पहन के आती थी और उसी जीन्स पर साड़ी बांध लेती थी। <laughs> एयर पर जाने से पहले उनको साड़ी पहनना, लेकिन वो साहब बहुत मशहूर हुई। और लोग कहते हैं कि आ, आ, जो लोग मराठी सीखना चाहते थे, जो मराठी डिक्शन, तो वो न्यूज़ को सुना करते थे। और तभी श्याम बेनेगल की नज़र उन पर पड़ी जब ये न्यूज़ पढ़ रही थी, और उन्होंने सोचा कि भाई इनको फिल्म में लाया जाए।
हम्म। फिल्म में लाया जाए।
इसके अलावा दो और बड़े डायरेक्टर्स की नज़र पड़ी, देवानंद और मनोज कुमार, दोनों उनसे बहुत प्रभावित हुए। देवानंद ने तो इन्होंने इन्हें अपनी एक फिल्म में भी लिया, आनंद और आनंद, जो उन्होंने अपने बेटे को लॉन्च किया था, सुनील आनंद को, तो उसमें स्मिता पाटिल को उन्होंने रोल दिया। तो इस तरह से दूरदर्शन में न्यूज़ रीडिंग करते हुए, जो बहुत अनयूजुअल है, इनको फिल्मी करियर की शुरुआत।
फिल्मी करियर की शुरुआत हुई। तो श्याम बेनेगल ही की ही फिल्म पहली फिल्म थी या एफटीआईआई में उन्होंने एक और कोई फिल्म की थी शायद?
देखिए, उनकी ख़ास बात ये थी इनकी फ़िल्मों की कि ये रोल में पूरी तरह से रम जाती थी। बल्कि एक किस्सा है कि मंथन की शूटिंग हो रही थी राजकोट के आसपास, तो वहाँ कुछ यंगस्टर्स देखने आए, तो ये लोकल कॉस्ट्यूम में जो मंथन में वो पहन के वो लोकल गांव वालियों के साथ बैठी हुई थी।
हम्म।
तो वो बच्चों ने पूछा कि भाई हीरोइन कहाँ है फिल्म की, तो इन्होंने बताया कि वो रही हीरोइन।
हीरोइन। <laughs>
तो वो बड़े उनको ताज्जुब हुआ कि एक हीरोइन किस तरह से देहाती कपड़े पहनकर बैठ सकती है इस तरह। तो बहुत ज़बरदस्त उन्होंने फिल्में की। भूमिका जैसा कि हमने जिक्र किया, उस पर उन्होंने उनको नेशनल अवार्ड मिला। मंथन उनकी फिल्म थी, मिर्च मसाला, अर्थ और मंडी, निशांत, और मेन स्ट्रीम फिल्मों में देखा जाए तो शक्ति, नमक हलाल अमिताभ बच्चन के साथ दोनों फिल्में थी। उन्होंने, जैसा कि आपने सवाल पूछा, उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी अरुण खोपकर की एक डिप्लोमा फिल्म थी, वहाँ उन्होंने डिप्लोमा फिल्म की। और श्याम बेनेगल बताते हैं कि उनको तलाश थी एक हीरोइन की, एक नए चेहरे की, निशांत फिल्म वो बना रहे थे। और इनके एक साउंड रिकॉर्डिस्ट हुआ करते थे हितेंद्र घोष, वो स्मिता पाटिल को जानते थे, तो उन्होंने रिकमेंड किया कि भाई आप इनको लें। तो इन्होंने उनका उनका ऑडिशन किया और ऑडिशन में इन्होंने इनको रोल दिया चरणदास चोर फिल्म में प्रिंसेस का रोल दिया। और जब ये शूटिंग हो रही थी रायपुर के पास, तब इन्हें लगा कि कितनी टैलेंटेड एक्ट्रेस है, और तब जाकर इन्होंने कहा कि भाई निशांत जो इनकी फिल्म है उसकी हीरोइन वो होंगी। और फिर बाद में तो साहब इतिहास बना दिया, मिर्च मसाला फिल्म आई जो कि इनके मरने के बाद आई थी और उसको आइकॉनिक फिल्म माना गया। बहुत ज़बरदस्त क्रिटिकल एक्लेम मिला उस फिल्म को।
श्याम बेनेगल कहते थे कि बहुत डाइवर्टेड भी रहती थी, एक जगह केंद्रित नहीं रह पाती थी।
जी
और दिलचस्प बात यह है रेहान जी कि शबाना आज़मी को भी शायद श्याम बेनेगल ने ही लॉन्च किया था और आगे चलकर दोनों शबाना आज़मी और स्मिता पाटिल राइवल रहीं। उसकी थोड़ी कहानी बताइए।
जी, बिल्कुल एक दूसरे की प्रतिद्वंदी थी, दोनों चोटी की एक्ट्रेस, दोनों के शेड्स बिल्कुल अलग अलग, और दोनों मेंटोर मानती थी श्याम बेनेगल को। और अर्थ में दोनों ने साथ काम किया था, pitted against each other, Bharat की दो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्रियां। और शबाना ने स्वीकार किया है कि वो लोग, उन दोनों में गर्मजोशी नहीं थी, साथ काम करते थे और थोड़ा वो इनसिक्योर शबाना महसूस करती थी उनकी सफलता को देखकर, उनकी एक्टिंग की रेंज को देखकर।
हम्म।
लेकिन देखिए कि उनसे इतनी वार्मथ नहीं थी, लेकिन उनके उनके परिवार वालों, उनके माता पिता, उनकी बहनों से शबाना आज़मी की बहुत ज़बरदस्त दोस्ती थी।
परिवार के
बल्कि जब इनका देहांत हुआ तो शबाना आज़मी ने कहा कि मुझे बहुत अफसोस हुआ उनके जाने का, और उनकी सबसे बड़ी खासियत थी कि उनकी प्रेजेंस की वजह से मैं अपना बेस्ट दे पाती थी। ये ये सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट था कि अगर स्मिता पाटिल नहीं होती तो शायद शबाना इतनी अच्छी, इतना अच्छा अभिनय।
शबाना शबाना ना होती आज।
बिल्कुल।
आ, उनके आखिरी वक्त पर जाऊं इससे पहले Raj Babbar का थोड़ा जिक्र करना चाहूँगी। कैसे थे रिश्ते?
देखिए, Raj Babbar उनके बहुत कई फिल्मों में उन्होंने काम किया, उनके बहुत नज़दीक आ गए। Raj Babbar शादीशुदा थे, नादिरा बब्बर से उनकी शादी थी, दोनों में इश्क हो गया और उनकी माँ स्मिता पाटिल की वो इसके ख़िलाफ़ थी। वो आ, कहा करती थी कि आप इतने सोशल इश्यूज़ को उठाती हैं और और आप किस तरह किसी का घर तोड़ सकते हैं।
महिलाओं के बारे में इतना बात करती हैं।
उन्होंने एक बेटे को जन्म दिया, प्रतीक प्रतीक बब्बर को, और तेरह दिसंबर 1986 को उनका देहांत हुआ। और पोस्ट प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशंस थे उनके, जिसकी वजह से वो उनका देहांत हुआ। बब्बर ने उनसे प्रॉमिस किया था कि वो अपनी पत्नी को डिवोर्स करेंगे, अपनी पत्नी को तलाक देकर, लेकिन वो प्रॉमिस अपना निभा नहीं पाए। तो ये उनके लिए एक तरह से शौक था।
तो इस इस तरह के संबंध थे। और फिर इकतीस साल, मात्र इकतीस साल की उम्र में उन्होंने इस दुनिया को अलविदा किया। वायरल इन्फेक्शन उनको हो गया था और फिर वो दिमाग में, ब्रेन में वो इन्फेक्शन फैल गया और घर आ गई। अस्पताल जाने के लिए तैयार नहीं थी, हमेशा अस्पताल जाना पसंद नहीं करती थी। बहुत जब कॉम्प्लिकेटेड केस हो गया तब उनको जसलोक अस्पताल में भर्ती किया गया, लेकिन तब तक केस बिगड़ चुका था। डॉक्टर बहुत कोशिश करके भी उनको बचा नहीं पाए। तो सिर्फ 31 साल की उम्र में जिस महिला में बहुत संभावनाएं थीं, अगर उसको और मौका मिलता तो वो कहीं ऊपर जाती, इसने इस दुनिया को अलविदा कहा।
तो छोटी उम्र बड़ी ज़िंदगी के इस एपिसोड में हमने बात की स्मिता पाटिल के बारे में। अगले एपिसोड में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।